नमस्कार में उकंचन लिश्रा और आप देख रहे हैं समाचार इंडिया नीज चैनल आई शुरू करते हैं आज की खबर बिलहुर पुलिस कर रही बड़ी घटना घटित होने का इंतजार कानपुर नगर के बिलहुर थाने में एक बार फिर फर्यादी मायूस नजर आ रहे हैं मामला इस बार गंभीर है जिस पर पुलिस ने यदि ध्यान नहीं दिया तो परड़ाम गंभीर हो सकता है कानपर नगर के विलहोर थाने में ग्राम गोहलिया पुर्वा में 10 अप्रेल की रात मौत बनकर आई मतुरा प्रसाथ की दो बेटियां खत्रे से अंजाम एक मंदिर के पास खेल रही थी दोनों के उम्र तकरीबन 12-8 वर्ष है तभी पुरानी रंजिस को लेकर गाओं के ही शीलू और छोटू दोनों बच्चीयों को खसीट ले गए और सरे शाम किरन और प्रीती के पैर काट डाले गटना के बाद इलाका सिहर उठा किरन और प्रीती को गंभी रवस्था में अस्पताल में भरती कराया गया और पूरा मामना पुलिस के संग्यान में लाया गया प्रत्यश्क दर्ची पीडित बच्चियों के बयान के आधार पर शीलू छोटू रमाकांती वश्राम श्री समेच चार लोगों को आरोपी बनाये गया गटना से इलाके में खौफ फैल गया है लेकिन यही दूसरी तरफ पुलिस की भूमिका पर भी सवाल उठने लगे अपियों पर किसी और वज़े से नजरे करम किये हुए हैं समझ से बाहर हैं लेकिन पीडिक परिवार को मिल रही धंकिया और पुलिस की निश्क्रियता कहीं किसी और हास्ते को अंजाम न दे दे बताएं कि वो लोग कहा हैं तब पकलेगी और का अगा कि अगा कि आच आज आए है कि अब अब आपका हमारा ना मेना अचा जो आपकी बेटीयों के साथ यह प्रक्राइब आई है जटना हुए थी क्या आई है तक ना हम वह आप रहते नाई अब इक आप अजाल का मंदीर पते पकड़ लेके कौन लोग पकड़ ले गया था सीलू पकड़ खीच ब लए गया से मातारी अब ना गई तो सीलू ने खोसत करी छेड़ खानी कहरी तो पर जब माँ चली गई उनकी पात में तो छेड़ खानी तो कण नहीं पाई अब पाइं काटने पुलिस ने आप लोगों की ती चार लोगों गुनाम तो क्या वह पुलिस ने उठाए थे कुछ लोगों नाई उठाओ तो बड़ी मुश्किल में दूई लोगों आए पर पहुंची गए तो दूई लोगों को पकरो बाकी चुटा आए दूई लोग तो वह यह कहती है जब लोगों को काटेंगी तीकी बाद में है कि हमारे लड़ी का जेल जाएगा तब तक जेल नहीं जाएगा अच्छा अच्छा बिल्लोहर इस्पेक्टर साहब हैं इनके पास आप सिकायत नहीं करने आती है आए तो तुम दूड़ी कि लाओ हमें बता दें कहां पर रहें तो हम क्या लगता है पुलिस आपकी मदद नहीं कर रहें हमारी मंदद पुलिस ने कता ही नहीं कर रहें